Bade Miyan Chote Miyan बचपन में इस फिल्म को देखकर अलग ही वाइब्स आती थी बॉस। जो बॉलीवुड से तगड़ा वाला प्यार हुआ था उसका सबसे बड़ा रीजन इस टाइप की मसाला एंटरटेनर फिल्में हुआ करती थी। और आजकल जब ऑडियंस बॉलीवुड को छोड़कर ब्रेकअप करके South Movies की तरफ भाग रही है तो वापस हिंदी सिनेमा उन पुरानी फिल्मों को ऑडियंस के सामने लेकर आने की तैयारी कर रहा है। Bade Miyan Chote Miyan इस सेम टाइटल का एक नया वर्जन तैयार हो चुका है, जिसमें एक तरफ है बॉलीवुड के खिलाड़ी akshay kumar तो दूसरी तरफ बागी tiger shroff. यूट्यूब पर फिल्म का अनाउंसमेंट कर दिया गया है। टाइगर भैया एक्शन हीरो की तरह विलन्स की धुनाई कर रहे हैं तो दूसरी तरफ akshay kumar एक प्रोफेशनल एक्सपर्ट बनके उनके मजे ले रहे हैं। देखो सच पूछो तो इससे ज्यादा एक्साइटिंग कास्टिंग दूसरी और कोई नहीं हो सकती। एक्शन वाले डिपार्टमेंट में टाइगर प्लस अक्षय दोनों कमाल हैं, तो कॉमेडी प्लस एंटरटेनमेंट उसमें खिलाड़ी भैया का नो कॉम्पिटिशन। ऊपर से फिल्म बना कौन रहा है? अली अब्बास जफर, जो टाइगर जिंदा है टाइप की फिल्में बना के पहले ही बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन के धांसू रिकॉर्ड्स बना चुके हैं। इन शॉर्ट बंदे को बड़ी बजट की फिल्में बनाना आता है। लेकिन दिक्कत कहाँ है जानते हो? फिल्म का नाम, जो इसका एक्स फैक्टर भी है और सबसे बड़ा चैलेंज भी। अगर फिल्म बर्बाद होती है तो उसका पूरा क्रेडिट इसके टाइटल को ही जाएगा। पूछो कैसे? देखो Bade Miyan Chote Miyan का लेवल मैच कर पाना बहुत मुश्किल है, वो फिल्म आइकॉनिक है। ये नई वाली उसके आसपास भी पहुंच गई तो समझो बॉक्स ऑफिस के रिकॉर्ड्स तो गए बॉस। बस फिल्म के मेकर्स को ये ध्यान रखना पड़ेगा कि पुरानी फिल्म का मैजिक रिक्रिएट करने के चक्कर में कहीं नई वाली को जैसे का तैसा कॉपी बनाने की गलती ना कर दें, वरना ओरिजिनल वाली फीलिंग टोटल फिनिश। जो बॉलीवुड का टिपिकल फॉर्मूला है जिसपे 100 में से 99 मूवीज बनती हैं, अगर ये फिल्म उसी रास्ते पर चलने वाली है तो जबरदस्ती tiger shroff से गोविंदा के कैरेक्टर को कॉपी करवाया जाएगा। कॉमेडी की नाकाम कोशिश होगी जिसमें टाइगर का हाथ काफी कमजोर है, प्लस रोमांटिक हीरो बनने का challenge. In short flying Jatt part 2 देखने को मिल सकती है। दूसरी तरफ akshay kumar को जबरदस्ती अमिताभ सर की पर्सनैलिटी में फिट होना पड़ेगा। खड़ूस लेकिन स्मार्ट कैरेक्टर जो वक्त आने पे छोटे मियाँ की रक्षा करता है। बस इसी सेम प्रोडक्शन हाउस की फिल्म बेल बॉटम, उसमें अक्षय का कैरेक्टर यही बड़े मियाँ टाइप का था। वो फिल्म बॉक्स ऑफिस पे पिट गई बुरी तरह, पब्लिक को पसंद ही नहीं आई। ना जी ये सब हमको नहीं देखना, पुरानी फिल्म को कॉपी मारने की गलती मत करना। दो बड़े स्टार्स हैं तो फिल्म का मजा भी डबल ओरिजिनल होना चाहिए। पब्लिक को चाहिए वॉर जैसी film, dark action thriller, smart कहानी जिसमें दो हीरो नहीं बल्कि एक हीरो तो दूसरा विलन बन जाए। टाइगर प्लस अक्षय नहीं, टाइगर वर्सेस अक्षय होना चाहिए, तब असली मजा आएगा गुरु। एकदम अल्टीमेट मार धाड़ जिसमें कॉमेडी प्लस रोमांस बैकग्राउंड में चलना चाहिए, ना कि पूरी फिल्म उस पर बनाई जाए। अभी देखो फिल्म आने वाली है क्रिसमस 2023 पे, अच्छा खासा लंबा टाइम है, अभी तो सिर्फ teaser आया है, आगे और भी अपडेट्स आएंगे। धीरे धीरे क्लियर हो जाएगा कि Bade Miyan Chote Miyan copy paste formula पे चलेगी या फिर कुछ नया क्रिएट करके साउथ सिनेमा को खुल्लम खुला चैलेंज दिया जाएगा। आप बताओ आपको ये टाइगर वर्सेस अक्षय वाला आइडिया कैसा लगा? फाइनली एक्साइटेड हो किसी बॉलीवुड फिल्म के लिए या फिर थोड़ा ओवर ड्रामेटिक हो गया? ये नाम पुराना फिल्म नहीं, बॉलीवुड का ये फॉर्मूला कुछ काम कर पाएगा या फिर साउथ सिनेमा से टक्कर लेना अभी काफी मुश्किल होने वाला है? नीचे लिख दो फटाफट। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.